तो गाइज़ इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप moto G42 mobile में, यानी कि moto g42 मोबाइल में किसी भी ऐप्स को कैसे लॉक कर सकते हैं, वो भी fingerprint के साथ, यानी कि fingerprint app lock कैसे आप लगा सकते हैं। दोस्तों, आपको fingerprint app lock लगाने के लिए सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना है और यहाँ पर देखोगे तो आपको कोई भी सेटिंग ऐसी नहीं मिलेगी जहाँ से आप fingerprint ऐप लगा पाओ, क्योंकि दोस्तों इस फ़ोन में जो है app lock नहीं दिया गया है। तो आपको इसके लिए एक एप्लीकेशन छोटी सी डाउनलोड करना पड़ेगा प्ले स्टोर से, और जो कि बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन है गाइस। यहाँ पर आपको लिखना है app lock fingerprint. Play store में आपको app lock fingerprint लिख करके सर्च करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा, चौथे नंबर पर एक एप्लीकेशन मिलेगी जो कि सिर्फ आठ एम बी की और सबसे अच्छी एप्लीकेशन है। इसके देखिए पाँच करोड़ आदमियों ने इसे डाउनलोड कर रखा है। तो इस पर क्लिक करके इसको इंस्टॉल करना पड़ेगा गाइज। ये भी एप्लीकेशन मैं यूज करता हूँ क्योंकि ये सबसे अच्छी एप्लीकेशन है और इसको यूज़ करने में कोई भी दिक्कत नहीं आती है और बहुत ही अच्छी तरीके से काम भी करता है। तो आपको इसको डाउनलोड करना है और डाउनलोड करने के बाद ये जैसे ही इंस्टॉल हो जाएगी तो उसके बाद की सेटिंग क्या करना है ध्यान से देखना। अगर आप ध्यान से नहीं देखते हो तो आपकी जो सेटिंग्स है वो सही से नहीं हो पाएगी और जो है app lock नहीं लगा पाओगे। तो यहाँ पर ओपन करना है इसको और ओपन करने के बाद आपके पास इस तरीके से आ जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको एक अपना पिन या पासवर्ड सेट कर लेना है। उसके बाद आपके सामने एक ऐड आएगी सिर्फ, तो इस ऐड को आपको कट करना पड़ेगा और जैसे ही ऐड कट कर दोगे तो यहाँ पर ओके का ऑप्शन आएगा, तो इसको आपको जो है परमिशन दे देना है ओके करके। तो यहाँ पर इसको हम परमिशन दे देंगे app lock को और उसके बाद फिर से ओके करेंगे और फिर से इसकी परमिशन को दे देंगे और फिर से ओके कर देंगे। अब यहाँ पर अलाउ करना है और उस फिर से ओके करना है। अब गाइस यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि मैंने कुछ ऐप्स को पहले से ही हाइड कर रखा है, यानी यानी कि app lock लगा रखा था तो उनको मैंने हटा दिया। तो अभी आपको क्या करना है, यहाँ पर किसी भी ऐप्स को लॉक करने के लिए यहाँ पर प्लस के आइकन पे जाना है और यहाँ से जितने भी ऐप्स को आप लॉक करना चाहते हो उनको इनेबल कर दीजिए। इनेबल करने के बाद गाइस यहाँ पर प्लस का आइकन दिख रहा है तो इस पर फिर से क्लिक करना है और देखिए ये ऐप्स आपके लॉक हो जाएंगे। अभी आपको जो है fingerprint लगाने के लिए अपने app lock में तो यहाँ पर सेटिंग्स में जाना है ऊपर की साइड में और यहाँ पासवर्ड सेटिंग में जानेंगे और उसके बाद ये जो यूज fingerprint लिखा हुआ है इसको इनेबल कर देंगे। इसको इनेबल करने के बाद गाइज अब मैं आपको दिखाता हूँ कि app lock fingerprint के साथ में लगा कि नहीं लगा। तो यहाँ पर मैंने क्रोम को लॉक किया था तो क्रोम को ओपन कर रहा हूँ तो देखिए सबसे पहले तो ये fingerprint मांग रहा है। अगर हम fingerprint दे देते हैं तो ये ओपन हो जाता है, अगर नहीं fingerprint दोगे तो पासवर्ड देना पड़ेगा। तो इस तरीके से गाइज आप यहाँ पर जो है fingerprint app lock लगा सकते हो अपने इस मोबाइल में।